आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सिर्फ एक चार्जर की मदद से छोटी सी छोटी सुई में धागा डालने का एक बहुत ही आसान सी तरीका, और साथ ही में है कुछ useful kitchen tips and hacks जो आपके घर और किचन के काम को बहुत ही आसान बना देंगे। Hello everyone and welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का पहला टिप आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा, क्योंकि मच्छर भगाने के लिए इस तरह का रिफिल का इस्तेमाल करते हैं और ये खाली होने पे अक्सर इसको हम फेंक दिया करते हैं। और इसी के मदद से यहाँ पर मैं एक बहुत ही बढ़िया सा उपाय बताऊंगी। सबसे पहले तो इस कंटेनर को अच्छी तरीके से धो के सुखा लीजिए और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे 3 से 4 कपूर के गोलियां और साथ ही में हमें डालना है नारियल के तेल। तो यहाँ पर आपको नारियल तेल का ही इस्तेमाल लेना है। तो इस तरह से नारियल तेल डालने के बाद ना ये सॉल्यूशन पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। और बस इसका कैप लगा करके जैसे कि हम लिक्विड को प्लग में लगाकर यूज़ करते हैं, सेम इसी तरह से यहाँ पर भी आपको करना है। तो इसको आप प्लग में लगाकर यूज़ कीजिए, जैसे कि स्विच को ऑन कर दीजिए। इससे क्या होगा, जो कपूर और नारियल तेल का इस्तेमाल किए हैं, कपूर जो है ना नारियल तेल के साथ मिक्स होकर ना धीरे धीरे करके वो मेल्ट होगा, जिस कारण नारियल तेल और कपूर का स्मेल पूरा ही घर में छा जाएगा और इसलिए मक्खी मच्छर घर से दूर भाग जाएंगे। साथ ही में आप देखिएगा घर में पॉजिटिविटी भी आएगा, क्योंकि कपूर की वजह से घर में पॉजिटिविटी भी आता है। और साथ ही में जो ये मक्खी और मच्छर को भगाने के लिए जो हम केमिकल का इस्तेमाल करते हैं, तो केमिकल के जगह आप इसको यूज़ करके देखिएगा, बहुत ही बढ़िया सा सॉल्यूशन है, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए आप देख लेते हैं अगला टिप। अक्सर क्या होता है, शहद में या शक्कर में चींटियां बहुत ज़्यादा भर जाती है, क्योंकि मीठी चीज़ों में चींटियां लगना ही लगना है, चाहे लाल वाली या छोटी-छोटी सी चींटियां बहुत ज़्यादा भर जाती है। तो इस शक्कर को फिर हम क्या करते हैं, धूप में रखते हैं ताकि चींटियां भाग जाएं। लेकिन होता क्या है, कुछ चींटियां तो भाग जाती है और कुछ चींटियां शक्कर में ही मर के रह जाती है। और चींटियां बहुत ज़्यादा छोटी-छोटी होती है ना, तो उसे साफ़ करना भी बड़ा मुश्किल हो जाती है, तो इसलिए हमें शक्कर को फेंकना ही पड़ता है। तो इसके लिए एक छोटा सा जुगाड़ मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ, ताकि इस तरह का नौबत बिल्कुल भी ना आए। लेना है आपको विनीगर, आपके पास जो भी विनीगर है, एप्पल साइडर विनीगर या इस तरह का वाइट विनीगर, तो उसको कॉटन में इस तरह से डिप कर लीजिए और फिर शक्कर वाली या शहद वाली कंटेनर में कुछ इस तरह से रब करते हुए विनेगर को अच्छी तरीके से लगा दीजिए। विनेगर का जो स्मेल होती है ना, वो बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है चींटियों को। और इस तरह से इस विनेगर को एक बार कंटेनर में लगा दीजिएगा ना, तो 1 से 1.5 महीना इसका स्मेल रहेगा। तो इसके स्मेल से चींटियाँ लगना तो दूर की बात, इसके आसपास भी, मतलब कंटेनर के आसपास भी भिड़ेंगे नहीं। बहुत ही useful trick है, आपका बहुत काम आएगा। तो चलिए देख लेते हैं अगला टिप। तो फ्रेंड्स, इस तरह का मिक्सी जार का इस्तेमाल तो हम सभी लोग करते हैं, तो फ्रेंड्स देखिए, इस जार के ढक्कन में लगा हुआ होता है, देखिए कुछ इस तरह का रबर। इस रबर की वजह से ढक्कन को हम टाइटली लगा पाते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, ये रबर लूज़ हो जाता है और लूज़ होने के कारण ढक्कन ठीक से लगता नहीं है और ठीक से नहीं लगता है ना तो जो भी चीज़ इसमें हम पीसते हैं तो वो बाहर निकल के आता है और जिस कारण मिक्सी के साथ साथ किचन भी गंदा हो जाता है। तो इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा उपाय है जिसे आप घर बैठे ही कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको लेना है बलून और बलून को कुछ इस तरह से कट कर लीजिए और इसका एक मोटा रिंग आप कट करके निकाल लीजिए। अगर आपके पास बलून नहीं है तो आप रबर बैंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब कटी हुई बलून को ढक्कन के रबर में कुछ इस तरह से हम फिक्स कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से हमें इसे लगा देना है। इससे क्या होगा, ये रबर बहुत ही बढ़िया तरीके से टाइट हो जाएगा और जिस कारण ढक्कन अब लूज नहीं होगा। जब इसको जार में लगाएंगे ना तो ये अच्छी तरीके से जार के साथ फिक्स हो जाएगा, है ना। कितना यूजफुल आइडिया। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। डेली सुबह शाम चाय पीने में जिस चाय पत्ती का यूज़ हम करते हैं, क्या आपको पता है ये चाय पत्ती प्योर है कि ये डुप्लीकेट है? आपने कभी जानने की कोशिश की है? क्योंकि फ्रेंड्स चाय पत्ती में भी मिलावटी होता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ आप इसको घर में लाने के बाद किस तरह से परखेंगे। थोड़ा सा चाय पत्ती इस तरह से आप हथेली में ले लीजिए और थोड़ा सा पानी इसमें मिक्स कर दीजिए और इस तरह से रब कीजिए। तो अगर इसमें मिलावटी रहेगा तो इस तरह से रगड़ते ही इसमें से लाल कलर निकल के आएगा, क्योंकि मिलावटी के तौर में चाय पत्ती में लाल कलर का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई सा भी कलर नहीं है, यानी कि ये चाय पत्ती प्योर है। तो जब भी आप चाय पत्ती ले आएँ तो इस तरह से ज़रूर परख लीजिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो यहाँ पर हमें लेना है एक प्लास्टिक कंटेनर जिसे हम अक्सर फेंक दिया करते हैं और यहाँ पर हम लेंगे एक कोई सा भी नुकीला चीज़, उसे हम अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे और अच्छी तरीके से इसे गर्म करने के बाद ये जो कंटेनर हम लिए हैं इसके तले में देखिए कुछ इस तरह का छोटा-छोटा छेद बना लेंगे। तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगी इसका यूज़ हम किस लिए लेंगे। ये बहुत ही यूज़फुल रहेगा जो डेली हमारा काम में आएगा। जैसे कि क्या होता है, जब हम झूठा बर्तनों को सिंक में धोने के लिए ले आते हैं तो बर्तनों में थोड़ी बहुत फूड पार्टिकल तो लगा हुआ होता है, तो हम क्या करते हैं इसे ना सिंक में डाल देते हैं और सिंक में डालने के बाद बर्तनों को हम मांजने स्टार्ट करते हैं। तो इससे क्या होता है, जो फूड पार्टिकल होता है वो सिंक पाइपलाइन में जाके जमा हो जाता है और इस वजह से सिंक जाम हो जाता है, बहुत ज़्यादा गंदगी उसमें अटक जाता है और इसी कारण के लिए कई बार तो सिंक में से बहुत ही ख़राब बैड स्मेल भी आता है। तो आप क्या कीजिए, जब भी आप बर्तन धोएं तो बर्तन धोने से पहले जो भी फूड पार्टिकल रहेगा उसको धो करके इस कंटेनर में डाल दीजिए। इससे क्या होगा, बर्तन साफ हो जाएगा, सिंक गंदा नहीं होगा, सिंक का पाइपलाइन भी जाम नहीं होगा। और जो फूड पार्टिकल इस कंटेनर में आप डालेंगे उसे आप डस्टबिन में डाल दीजिए। इससे आप देखिएगा आपका काम बहुत हद तक आसान हो जाएगा और क्लीनली आप काम भी कर पाओगे, है ना। कितना यूजफुल आइडिया। तो चलिए आप देख लेते हैं अगला टिप। तो फ्रेंड्स जब भी हम रोटियां बेलते हैं तो आपने देखे होंगे रोटियां बेलते टाइम आटा कुछ इस तरह से चकला में चिपक जाता है या तो फिर लग जाता है और जिस कारण हमें चकला को अच्छे से पानी से धोना पड़ता है तभी जाके ये क्लीन हो पाता है।
और चकला जैसे कि वुडन का होता है और वुडन चीज़ों में ज़्यादा पानी लगाने से ना इसमें फफूंद लग जाता है और बहुत जल्दी ये ख़राब हो जाता है। लेकिन इसे हम बिना पानी लगाए कैसे क्लीन करें, तो इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा उपाय है। जब भी आप भिगोने में चावल बनाएं या दाल बनाएं और तब उस टाइम सिर्फ आधा सेकंड के लिए भिगोने के ऊपर चकला को कुछ इस तरह से रख दीजिए। इससे क्या होगा, जो स्टीम निकलेगा ना उसी स्टीम के कारण चिपका हुआ आटा एकदम से सॉफ्ट हो जाएगा। फिर इसे आप बहुत ही बढ़िया तरीके से रिमूव कर पाओगे, ठीक है। तो आप कपड़े की मदद से या हाथों की मदद से भी इस तरह से उठाओगे तो ये अच्छी तरीके से साफ़ हो जाएगा। तो बिना पानी लगाए हुए इस तरह से आप चकला को साफ़ कर लीजिए। इससे होगा ये कि वुडन का चकला जल्दी ख़राब नहीं होगा, इसमें फफूंद भी नहीं लगेगा। उम्मीद करती हूँ कि डेली ये ट्रिक आपका बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो फ्रेंड्स, इस तरह का पानी का बोतल हम सभी लोग यूज़ करते हैं, खासतौर में बच्चे लोग स्कूल में पानी ले जाते हैं। लेकिन अगर इसे बीच-बीच में क्लीन ना किया जाए तो बोतल में से बहुत ही बुरा बैड स्मेल आने लगता है। तो कई बार क्या होता है, घर में ब्रास नहीं है, ब्रास नहीं होने की वजह से हम आलस कर जाते हैं, क्योंकि बोतल इतना लंबा है तो इस तरह से स्क्रबर लेकर के हम क्लीन नहीं कर पाते हैं, इसलिए हम छोड़ देते हैं। तो इसके लिए एक छोटा सा उपाय लेना है आपको करछी, और करछी का हैंडल में कुछ इस तरह से स्क्रबर को आप लगा दीजिए, रबर बैंड से टाई कर दीजिए। अब ब्रश ना होने के बावजूद भी इस बोतल को आप बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लीन कर पाएंगे। और इसका बैड स्मेल दूर भगाने के लिए एक छोटा सा ट्रिक ले लीजिए, नींबू और थोड़ा सा बेकिंग सोडा इस बोतल के अंदर डाल दीजिए और बस इसी के मदद से हल्के से रगड़ते हुए बोतल को अच्छी तरीके से साफ कर दीजिए। इससे क्या होगा, बैड स्मेल पूरी तरीके से रिमूव हो जाएगा नींबू और बेकिंग सोडा के वजह से, और इसके मदद से रब करने से पूरी तरीके से पूरा गंदगी साफ हो जाएगा। पानी से धो लीजिए। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक अब भी आपका बहुत काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने यहाँ पे लिया है एक चार्जर का वायर जो ख़राब हो चुका था और मेरे पास बेकार पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना हम इसका ही इस्तेमाल ले लेते हैं। आप चाहें तो कोई सा भी वायर ले सकते हैं, लेकिन क्या होता है हमारे आसपास में इजीली हमें वायर मिलता नहीं है। तो अगर आपके पास भी इस तरह का बेकार चार्जर है तो आप उसी का इस्तेमाल ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इसी में से एक छोटा सा टुकड़ा वायर का कट कर लेना है और वायर का जो प्लास्टिक कवर है उसे हमें चाकू के मदद से कुछ इस तरह से छील लेना है, क्योंकि हमें अंदर का वायर चाहिए। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से ये जो अंदर वाली वायर है ना, इसी का इस्तेमाल हमें लेना है, क्योंकि अंदर में वायर जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा पतला होता है, जो यूज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसी में से एक वायर का छोटा सा टुकड़ा कट करना है और हमें साथ ही में लेना है एक सेफ्टी पिन। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से बस एक ही वायर को हमें काट लेना है।
तो उसे ना फिर हमें इस तरह से यू शेप में मोड़ लेना है और सेफ्टी पिन में ना कुछ इस तरह से इसे हमें फिक्स करना है। तो इसे हम फिक्स कैसे करेंगे, इसके लिए हमें सेलो टिप की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर सेलो टिप की मदद से इस वायर को यू शेप में मोड़ते हुए सेफ्टी पिन में कुछ इस तरह से फिक्स कर लीजिए। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये फिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह से, और ये बहुत ही बढ़िया सा टूल है। इस तरह का टूल मार्केट में या ऑनलाइन में आप खरीदने जाओगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव मिलेगा। तो यहाँ पर हमें लेना है सुई। तो क्या होता है फ्रेंड्स, सुई में धागा डालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल वाली काम होती है। खास तौर में छोटी सुई में धागा डालना कोई आसान काम नहीं होता है, लेकिन मैं आपका इस काम को बहुत आसान बना दूंगी। ध्यान से देखिए वीडियो को। अब हम क्या करेंगे, इस वायर को कुछ इस तरह से सुई में डाल देंगे। जैसे कि वायर बहुत ही ज़्यादा पतला होता है, जिस वजह से छोटी सी छोटी सुई में भी बहुत ही आसानी से इस तरह से एक ही चांस में घुस जाता है। अब हमें लेना है धागा और धागा को हम कुछ इस तरह से वायर के अंदर डालेंगे, ठीक है। वायर के अंदर डालने के बाद अब हमें सुई को ना देखिए कुछ इस तरह से हमें खींच लेना है। तो जैसे ही आप सुई को खींचोगे ना तो सुई के अंदर धागा अपने आप ही डल जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको मैं बहुत ही अच्छी तरीके से समझा पाई हूँ। और देखिए फ्रेंड्स, इस सुई का साइज़ ज़ीरो है। इसमें अगर धागा को हम आसानी से एक ही चांस में डाल सकते हैं तो किसी भी सुई में डाल पाएंगे, है ना फ्रेंड्स। कितना यूज़फुल आइडिया। अब आप क्या कीजिए, इस टूल को आप संभाल के रख लीजिए और जब भी आपको सुई में धागा डालना हो तो इसी टूल का इस्तेमाल कीजिए। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। आई होप आप सभी को आज का वीडियो यूज़फुल लगा है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching and take care.